Rahul Gandhi के की अगुवाई में, Rahul Gandhi के प्रोत्साहन में सेना के ऊपर अनावश्यक हमले किए जा रहे हैं। अच्छा है वो पाकिस्तान में खूब दिखेंगे, लेकिन भारत राष्ट्र ऐसे महान देश का एक आइन भी तो होता है ना, उसकी एक क्षमता, प्रतिभा, उसका एक आदर होता है ना। क्या ये सेना को कब तक आप इस तरह का पॉलिटिक्स का केंद्र बनाएंगे अपनी छोटी सियासत के लिए? चुनाव आएंगे जाएंगे, पार्टियां जीतेंगी हारेंगी, लेकिन देश रहेगा और देश की सेना रहेगी। और मैं हमेशा कहता हूं, देश के लिए जीते तो हम सब हैं, देश के लिए मरते हैं, शहीद होते हैं हमारे सेना और पैरामिलिट्री के लोग। अब क्या उनकी शहादत पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं? तो हम इसका जबरदस्त प्रतिकार करते हैं, इसकी भर्त्सना करते हैं। और Rahul Gandhi जी, अगर आप में कुछ शर्म बची है देश के लिए, तो अपने इन नेताओं पर आप कृपया करके नियंत्रण करें। अब आज मैंने सुना है कि कुछ लोग विशेष रूप से रमजान को लेकर सवाल उठा रहे हैं कि कार्यक्रम क्यों बनाया गया है। ऐसे नेताओं को मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि जो रमजान रखते हैं, इबादत करते हैं, उनको कोई आपत्ति नहीं है, उनको बहुत आपत्ति है। उस समय तो होली भी आ रही है, कुछ दिन बाद चैत की नवरात्रा भी आ रही है, तो इसका मतलब क्या है? और जो लोग ये सवाल उठा रहे हैं उनको हम कहना चाहेंगे, पिछले साल कैराना का लोकसभा का उपचुनाव तो रमजान के महीने में हुआ था, जहां तक मुझे स्मरण है, और वहां BJP की हार हुई थी, वो लोग जीते थे। तो दर्जनों चुनाव त्योहार के समय होते हैं। हां, जिस दिन एग्जैक्ट त्योहार होता है उस दिन वोटिंग नहीं होती है, इसका इसकी ध्यान रखा जाता है। तो ये जो लोगों ने सवाल उठाया है, ये उनकी हताशा है, ये हम कहना चाहते हैं। कल हमने कहा था कि जो चुनाव आयोग ने चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा की है, हम उसका स्वागत करते हैं। अब आज मैंने सुना है कि कुछ लोग विशेष रूप से रमजान को लेकर सवाल उठा रहे हैं कि कार्यक्रम क्यों बनाया गया है। ऐसे नेताओं को मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि जो रमजान रखते हैं, इबादत करते हैं, उनको कोई आपत्ति नहीं है, उनको बहुत आपत्ति है। उस समय तो होली भी आ रही है, कुछ दिन बाद चैत की नवरात्रा भी आ रही है, तो इसका मतलब क्या है? और जो लोग ये सवाल उठा रहे हैं उनको हम कहना चाहेंगे, पिछले साल कैराना का लोकसभा का उपचुनाव तो रमजान के महीने में हुआ था, जहां तक मुझे स्मरण है, और वहां BJP की हार हुई थी, वो लोग जीते थे। तो दर्जनों चुनाव त्योहार के समय होते हैं। हां, जिस दिन एग्जैक्ट त्योहार होता है उस दिन वोटिंग नहीं होती है, इसका, इसकी ध्यान रखा जाता है। तो ये जो लोगों ने सवाल उठाया है ये उनकी हताशा है, ये हम कहना चाहते हैं। दूसरा विषय ये था कि आज कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि BJP संस्थाओं का सम्मान नहीं करती है। जो ये कह रहे हैं उनको हम एक बात पूछना चाहेंगे उनसे, चुनाव आयोग पर हमला किसने बोला था? कांग्रेस पार्टी ने, उनके सहयोगी दलों ने। ईवीएम को लेकर इतना बखेड़ा किसने बनाया था? कांग्रेस पार्टी, उनके सहयोगी दलों ने। सुप्रीम कोर्ट के राफेल पर फैसले के बावजूद बार बार सवाल उठाना कौन करता है? कांग्रेस पार्टी करती है। सीवीसी पर हमला किसने किया था? विपक्ष के लोगों ने किया था। तो संविधान, संवैधानिक संस्थाओं पर रोज सवाल करे वो, संवैधानिक संस्थाओं पर हमला करे वो, और BJP आरोप लगाए, तो इससे बड़ी झूठी बात कोई हो नहीं सकती। और तीसरी बात जो बतानी बहुत जरूरी है कि आज जम्मू कश्मीर के एक पूर्व मुख्यमंत्री ने, कांग्रेस के कुछ अन्य नेताओं ने फिर एयरफोर्स की सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े कर दिए। कुछ लोगों ने तो बड़ी ही शर्मिंदगी भरी टिप्पणियां की हैं। ऐसे लोगों से मुझे एक ही बात कहनी है जो मैंने पहले भी कहा था, पूरी दुनिया भारत के साथ है, पूरी दुनिया भारत से कोई सवाल नहीं पूछती, लेकिन इन लोगों को एयरफोर्स की ताकत पर विश्वास नहीं है। इसने साफ साफ यह कहा है। BJP की ओर से हमारा स्पष्ट कहना है, यह सब कुछ Rahul Gandhi के इशारे पर हो रहा है। और यह बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं, याद करिए दो दिन पहले Rahul Gandhi की प्रेस में आप लोगों ने एक सवाल पूछा था दिग्विजय सिंह के कमेंट पर, कपिल सिब्बल चिदम्बरम के कमेंट पर Rahul Gandhi ने कोई जवाब नहीं दिया था। तो Rahul Gandhi के की अगुवाई में, Rahul Gandhi के प्रोत्साहन में सेना के ऊपर अनावश्यक हमले किए जा रहे हैं। अच्छा है वो पाकिस्तान में खूब दिखेंगे, लेकिन भारत राष्ट्र ऐसे महान देश का एक आइन भी तो होता है ना, उसकी एक क्षमता, प्रतिभा, उसका एक आदर होता है ना। क्या ये सेना को कब तक आप इस तरह का पॉलिटिक्स का केंद्र बनाएंगे अपनी छोटी सियासत के लिए? चुनाव आएंगे जाएंगे, पार्टियां जीतेंगी हारेंगी, लेकिन देश रहेगा और देश की सेना रहेगी। और मैं हमेशा कहता हूं, देश के लिए जीते तो हम सब हैं, देश के लिए मरते हैं, शहीद होते हैं हमारे सेना और पैरामिलिट्री के लोग। अब क्या उनकी शहादत पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं? तो हम इसका जबरदस्त प्रतिकार करते हैं, इसकी भर्त्सना करते हैं। और Rahul Gandhi जी, अगर आप में कुछ शर्म बची है देश के लिए, तो अपने इन नेताओं पर आप कृपया करके नियंत्रण करें। That's all. I see a lot of sponsored comment happening today, notably from Mamta ji and some others, that in the whole election program, Ramzan is going to be affected. I would like to gently remind those leaders, don't be so desperate. Even Holi is coming in the election campaign. Even the Chait Navratra is coming in the election campaign program period. And for them, just to know that last year the Kairana by-election was took place during the Ramzan period itself. So also I am told the Nurpur by-election. So many elections have taken place. Yes, I can understand on the exact day of polling, there should not be a festival. Therefore, this comment by itself is an indication of desperation of leaders who are fearing imminent defeat. I have heard that Congress party and their associates are also charging us for trying to weaken the institutions of India. Come on, who is saying that? Who unleashed a torrent of abuse against the Election Commission in the wake of EVMs? The Congress party and the associates.
Who has refused to accept the verdict of the Supreme Court in the wake of Rafale? The Congress Party and their associates, raising the same question again and again, which has been rejected by the Supreme Court. Who unleashed abuse on the CVC? The Congress Party and their associates. The Congress, please look inwards as to how you all have been abusing recognized institutions of India. Those who do their bidding are okay. Those who don't are subject to abuse. That is what the Congress Party is about. Lastly, this morning I have heard that Mr. Farooq Abdullah and some other leaders have again raised doubts about the surgical strike by the Air Force. No country in the world is asking evidence. They are believing India's story. The Air Force chief has said categorically it has happened. There is substantial contemporaneous evidence available of the long-term damage. Pakistan is not permitting international media to go to Balakot area where the strike took place. But you don't believe this demeaning the sacrifice and the valor of the forces is most condemnable. We all live for the country, the security forces and the paramilitary forces who die for the nation. Let's learn to respect that. But the silence of Mr. Rahul Gandhi is absolutely conspicuous and surprising. He did not uh, dissociate from the comments of Digvijay Singh, Kapil Sibal and Chidambaram. Even in the press conference, he did not give a reply. We are very clear. All this is happening because of the instigation, patronage and direction of Rahul Gandhi. The country surely will give a fitting reply.